आगरा - लखनऊ एक्सप्रेस वे पर हुआ बड़ा हादसा, पाँच लोग जिंदा जले। प्राप्त जानकारी के अनुसार संदीप शर्मा उम्र 26 वर्षीय पुत्र राजकुमार निवासी मिर्जापुर अजी गांव लगभग पाँच वर्ष पूर्व अपना घर लखनऊ में बनाकर रह रहे थे और एक स्विफ्ट डिजायर कार किराए पर चलाने का काम करते थे। आगरा एक्सप्रेसवे के रास्ते से आगरा जा रहे थे और यमुना एक्सप्रेसवे पर कार से जा रहे थे कि उल्टी दिशा से कंटेनर आ रहा था, जिसे कंटेनर में कार जा घुसी और कंटेनर चालक मौके से कंटेनर को छोड़कर फरार हो गया। उधर कार में सवार पाँच लोग जल रहे थे और पुलिस से सहायता घंटों मांगने के पश्चात कोई नहीं पहुंचा। गाड़ी और उसमें सवार पांचों लोग जब पूरी तरीके से जलकर राख हो गए, तब मौके पर पहुंची पुलिस, जिससे आग पर काबू पाया गया और शासन प्रशासन मौके पर पहुंचकर सभी की पहचान के लिए गाड़ी के नंबर से उन्नाव पुलिस को सूचित किया गया है, जिससे थाना अध्यक्ष राज बहादुर मृतक के घर पहुंचकर घटना की सूचना दी, जिससे परिजन शव को लेने के लिए खंदौली घटनास्थल पर पहुंचे, जहां पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। कार पर पांच लोग सवार थे, जिसमें एक महिला, एक बच्चा और एक तीन आदमी, जिसमें एक ड्राइवर को छोड़कर शेष लखनऊ के आलमबाग मोहल्ला के निवासी थे। उधर मृतक संदीप शर्मा की शादी लगभग एक वर्ष पूर्व हुई थी और वह परिवार में सबसे बड़ा था, जिससे उसके परिजनों का इस घटना को सुनते ही स्तब्ध रह गए और मृतक संदीप की पत्नी सपना, उनकी माता कांति का रो रो कर बुरा हाल है और आज।
साहब बाबू
अच्छा कहाँ रहते हैं?
मिर्ज़ापुर अजगाँव
अच्छा तो जो एक्सपायर हुए हैं उनका नाम क्या था?
संदीप बाबू
अच्छा अच्छा इनके पिताजी का?
राजकुमार।
अच्छा कहाँ जा रहे थे ये?
ये लखनऊ से आगरा जा रहे थे दिल्ली के लिए घूमने। दोस्त लोगों के साथ जा रहे थे तो वहीं पे एक्सीडेंट हो गया है।
अच्छा कैसे हुआ है ये?
ये कंटेनर उधर से बाएँ साइड में आ रहा है, ये दाहिनी साइड से जा रहे थे। कंटेनर की, कंटेनर वाले अचानक मोड़ा और उधर से उसकी टंकी में लग गई गाड़ी। टंकी से गाड़ी भिड़ गई कंटेनर के। तो टंकी फूट गई तेल वाली, उसी में गाड़ी जलने लगी।
अच्छा इनकी शादी हुई थी क्या कि नहीं?
शादी शादी हो गई, एक साल हो गए।
अच्छा कोई बच्चा वच्चा?
बच्चा नहीं है, गर्भवती है।
अच्छा गर्भवती हैं।
हाँ।
तो कैसे जानकारी हुई थी कि गाड़ी लड़ गई है एक्सपायर हो गए?
एसओ साहब ने बताया था, सुबह घर बताने आए थे।
अच्छा।
गाड़ी के नंबर से एसओ साहब ने जानकारी ली थी।
अच्छा अच्छा कौन सी गाड़ी थी?
एक सौ बारह। नहीं, वो वो स्विफ्ट डिज़ायर थी।
अच्छा स्विफ्ट डिज़ायर थी।
हाँ।
तो परिवार के लोग कहाँ हैं गए हैं या यहीं?
परिवार के लोग सारे लोग गए हैं वहाँ, आगरा। आगरा चंदौली।
अच्छा किस जगह पे हुआ है?
खंदौली खंदौली।
चलिए।